episode 33 सेंसेशनल lali. पता नहीं यहाँ के लोग अपने आप को क्या समझते हैं। मुझसे ऐड करवा रहे हैं, मुझे लेकर अपनी फ़िल्म में गाने फिल्मा रहे हैं, लेकिन मैं उनकी पार्टी में नहीं जा सकती। ऐसे क्या हीरे जवाहरात बटेंगे उस पार्टी में जो मैं जाकर लूट लूँगी? lali कार में बैठी गुस्से से बड़बड़ा रही थी, जबकि उसके बगल में बैठी मारिया उसे ऐसे बिहेव करते देख थोड़ी हैरान थी। पिछले दो हफ्तों में उसने lali को जितना जाना था, ये lali उससे एकदम अलग थी। उसने हल्के से मुस्कुराकर उसे शांत करते हुए कहा, आप इतनी टेंशन क्यों ले रही हैं? होती रहती हैं ऐसी पार्टीज़। लेकिन मैं सच बताऊँ, कुछ नहीं होता इन बड़े लोगों की पार्टियों में। एकदम बोरिंग टाइप की होती हैं। बस सब ज़बरदस्ती एक दूसरे से मुस्कुराकर बातें करते रहते हैं, जबकि अंदर ही अंदर ज़्यादातर लोग एक दूसरे से खुन्नस खाए रहते हैं। उसने जानबूझकर ये सब बातें कही ताकि lali पार्टी के बारे में सोचकर गुस्सा होना या उदास होना भूल जाए। लेकिन lali पर उसकी बातों का कोई असर नहीं हुआ। यूँ तो मारिया को दिखाने के लिए वो खामोश हो गई, लेकिन मन ही मन उसका गुस्सा अब भी उबाल मार रहा था। शायद अभी मैं इन्हें इस लायक नहीं लगती, इसलिए इन्होंने बड़े लोगों वाली अपनी पार्टी में मुझे नहीं बुलाया। शायद मेरा तौर तरीका इन्हें शर्मिंदा ना कर दे, ये सोच के ये लोग मुझे नहीं बुला रहे होंगे। लेकिन देखना, एक दिन मैं इस लायक ज़रूर बनूँगी। हर कोई मुझे अपनी पार्टी में बुलाने की ख्वाहिश करेगा, उसने मन ही मन गुस्से से सोचा। लेकिन lali को ये पता नहीं था कि उसकी ये दुआ आगे किस रूप में पूरी होने वाली है। अगर उसे इसका जरा भी एहसास हो जाता तो वो ऐसी ख्वाहिश कभी नहीं करती। घर पहुंचकर भी lali का मूड पार्टी के बारे में सोच सोचकर उखड़ा ही रहा। न जाने क्यों उसे ये बात अपनी बेइज्जती सी महसूस हो रही थी। और फिर सुजॉय ने उसे मना भी तो इस अंदाज में किया था, जैसे कि उसकी कंपनी में lali की कोई अहमियत ही ना हो। उधर शूटिंग वगैरह निपटाकर सुजॉय ने कैमरा ऑपरेट करने वाले लड़के मोहित से कहा, पार्टी में जैसे ही दिव्या मैम की एंट्री अनाउंस की जाएगी, उसके बाद उनका छोटा सा स्पीच होगा। उसके ठीक बाद ही ये वीडियो कैसेट चला देना। इसमें उनकी सुजॉय मोशंस के साथ पाँच साल की जर्नी के बारे में एक शॉर्ट फ़िल्म है। ध्यान रखना ये बेहद ज़रूरी पार्ट है। इसमें सुजॉय मोशंस और दिव्या सिंह के जॉइंट अचीवमेंट्स हैं। इसलिए इन्हें आने वाले गेस्ट और मीडिया को दिखाना ज़रूरी है। कहकर उसने वो कसेट मोहित के हवाले कर दिया। मोहित ने यस सर कहते हुए वो वीडियो कैसेट लिया और वहीं पर रखकर बाथरूम चला गया। थोड़ी देर में वो फ्रेश होकर आया तो सुजॉय वहाँ नहीं था। मोहित ने घड़ी देखी और हड़बड़ाते हुए खुद से कहा, ओ गॉड, सर चले गए, मुझे भी जल्दी निकलना चाहिए, वरना डांट पड़ेगी।
कहते हुए उसने वहाँ पर पड़े हुए तीन चार कैसेट्स में से वो कैसेट उठाया जो सुजॉय ने उसे दिया था। फिर तेज़ी से वहाँ से निकल गया। सुजॉय जब पार्टी में पहुँचा तो ज़्यादातर गेस्ट आने लगे थे। वो सबसे हँसते, मुस्कुराते और मिलते हुए सीधे शाह साहब के पास आ गया। शाह साहब ने उसे देखते ही कहा, वो वीडियो कैसेट तो लाए हो ना? सुजॉय ने जवाब दिया हाँ मोहित को दे दिया है। वीडियो और कैमरे का काम वही देख रहा है तो उसे पहले ही सौंप दिया था। शाह साहब ने ओके कहा और फिर जैसे कुछ याद करते हुए बोले, ओ हाँ एक और बात बतानी थी तुम्हें। ऐसा है कि दिव्या की शूटिंग तो उम्मीद से पहले ही खत्म हो गई है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि lali वाला आइटम सॉन्ग भी कल से ही शूट करना शुरू कर दें। ये सुनकर सुजॉय कुछ पलों के लिए ठिठक सा गया। उसे लग रहा था कि पता नहीं lali अभी शूट के लिए सही से तैयार हुई भी है या नहीं। फिर उसे अचानक से लगा, ना भी हुई तो मेरा क्या जाना है? अच्छा है, उसका परफॉर्मेंस सही नहीं होगा तो शाह साहब भी उसके साथ कंटिन्यू नहीं करेंगे। इस तरह कम से कम हमारा पीछा तो छूटेगा उस ज़बरदस्ती की हीरोइन से। ऐसे भी इतनी अच्छी फ़िल्म में वो बी ग्रेड आइटम सॉन्ग न ही रहे तो बेहतर है। बस यही सोचकर उसने जल्दी से कहा, बिल्कुल, क्यों नहीं? सही भी है, हम क्यों फालतू में ज़्यादा टाइम बर्बाद करें? वैसे भी उस गाने की एडिटिंग वगैरह में भी तो वक्त लगेगा ही। उसका जवाब हाँ में सुनकर शाह साहब ने खुश होते हुए कहा, ठीक है फिर, तुम उसे कॉल करके अभी ही इन्फॉर्म कर दो, ताकि कल सुबह वो टाइम से सेट पर आ जाए। काफ़ी कुछ देखना भी होगा उसकी तैयारी के लिए हमें, क्योंकि अकेले कैमरा फेस करने में और दस लोगों के साथ परफॉर्म करने में काफ़ी फ़र्क होता है। सुजॉय हामी भरते हुए lali को कॉल करने के लिए बाहर की तरफ़ आ गया। तभी उसकी नज़र मोहित पर पड़ी। उसने मोहित को देखते ही पूछा, कसेट लाए हो ना याद से? मोहित ने मुस्कुराकर कहा, यस सर। कहते हुए उसने पीठ पर लदे कैमरे वाले बैग की तरफ़ इशारा किया। सुजॉय उसे ओके कहता हुआ लॉन में चला आया था। उसने वहीं से lali को कॉल लगाया तो फ़ोन मारिया ने उठाया। सुजॉय की आवाज़ सुनकर उसने lali को बुलाते हुए कहा, मैम, आपके लिए सर का कॉल है। कहकर वो रिसीवर रखकर अपने कमरे में चली गई। lali ने कुछ अलसाए मन से फ़ोन उठाकर हेलो कहा तो सुजॉय बोला, अभी मेरी शाह साहब से बात हुई है, उधर की शूटिंग कंप्लीट हो गई है, इसलिए वो कह रहे हैं कि तुम्हें कल से ही शूटिंग के लिए आना होगा। कल से ही? lali ये सुनकर कुछ चौंक सी गई। लेकिन इतनी जल्दी क्यों? मेरा मतलब है कि शूटिंग तो अगले हफ़्ते से शुरू होने वाली थी ना?
सुजॉय ने झल्लाते हुए कहा, देखो ऐसा है कि तुम अभी स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस सॉरी अभी तो तुमने स्ट्रगल का एस भी नहीं देखा है। तो तुम इतना समझ लो कि शाह साहब तुमसे पूछ नहीं रहे, बल्कि बता रहे हैं। ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी पंद्रह दिन बहुत होते हैं खुद को तैयार करने के लिए। इसलिए कल सुबह आठ बजे तैयार रहना। सैम तुम्हें लेने आ जाएगा, ठीक है? lali कुछ पलों तक खामोश रही, फिर धीरे से ठीक है कह दिया। सुजॉय कॉल काटने ही वाला था कि तभी lali ने जल्दी से पूछा आ, आप अभी वहीं पार्टी में ही हो? हाँ क्यों? सुजॉय ने सपाट लहजे में सवाल किया। कुछ नहीं मैं तो बस ये पूछ रही थी कि क्या हो रहा है अभी वहाँ? उसका सवाल सुनकर सुजॉय एक बार फिर से उकताहट भरे लहजे में बोला तुम अभी ज़्यादा पार्टी वार्टी के फ़िक्र में मत पड़ो अपने काम पर ध्यान दो। अभी कल से तुम्हारे सामने क्या क्या चुनौतियाँ आने वाली हैं, तुम तो बस इसकी फ़िक्र करो। अब चुपचाप डिनर करके सो जाना, ताकि कल सुबह फ्रेश उठो और पहले ही दिन देर से ना पहुंचो। सुजॉय ने उसे सख्ती से कहा और कॉल कट कर दिया। lali काफ़ी देर तक यूँ ही रिसीवर थामे बैठी रह गई, लेकिन फिर उसे सुजॉय की बात याद आई तो उसने मारिया से जल्दी से खाना लगाने को कहा, ताकि खाकर जल्दी सो जाए। लेकिन उसका ध्यान अब भी पार्टी में ही लगा हुआ था। उसने खाना खाते हुए मारिया से पूछा, वैसे मारिया, आप कभी ऐसी पार्टी में गई हैं? मारिया ने एक फीकी हँसी हँसते हुए कहा, हाँ, कई बार, जब मैं किसी और की असिस्टेंट थी। अच्छा, किसकी असिस्टेंट थी आप पहले? मारिया ने उसका सवाल टालते हुए कहा, उस बात को छोड़िए, आपको ऐसी पार्टीज़ के बारे में जानना था ना? आपको पता है, इन पार्टीज़ में खूब शराब और शबाब परोसी जाती है। लोगों के नए नए कॉन्टैक्ट्स बनते हैं। किसी की ज़िंदगी संवर जाती है तो किसी की ज़िंदगी बिखर जाती है। कहते कहते मारिया कुछ खो सी गई। lali को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो कुछ याद करके दुखी हो रही हो। उसने आगे कहा, बस यूँ समझ लीजिए, ये बड़े लोग ऐसी पार्टीज़ या तो लोगों में अपनी पैठ बनाने के लिए ऑर्गेनाइज करते हैं या फिर अपने अंदर का खोखलापन भुलाने के लिए। ये कहकर मारिया lali से नज़रें चुराते हुए किचन की तरफ़ जाती हुई बोली, मैं आपके लिए और रोटियाँ लेकर आती हूँ। lali बस सिर हिलाकर रह गई। मारिया कुछ याद करके परेशान थी। यही सोचकर lali ने उसे खुद को संभालने का मौका दिया और जल्दी खाना खाकर अपने कमरे में चली आई।
पार्टी में ड्रिंक और स्टार्टर का लगभग दो दौर चल चुका था। हर मेहमान की नज़रें अब बस दिव्या सिंह की ही तलाश कर रही थीं। तभी मशहूर मैगजीन फ़ैशन एरा के chief editor mister Ratnam Shah साहब के पास आते हुए बोले, शो स्टॉपर को इतनी देर से लाएँगे आप लोग? कहीं तब तक शो ही ना खत्म हो जाए। शाह साहब ने अपने जाने पहचाने अंदाज में ठहाका लगाते हुए कहा, <laughs> अरे मिस्टर रत्नम, थोड़ा सब्र कीजिए। जानते हैं ना, सब्र का फल मीठा होता है। बस दिव्या बेबी किसी भी वक्त आती ही होंगी। मिस्टर रत्नम एक ठंडी सांस भरते हुए बोले हाँ भाई, अब जब इंडस्ट्री की टॉप हीरोइन का इंतज़ार करने की बात है तो भला कौन इस इंतज़ार में जलना नहीं चाहेगा? उनकी बात सुनकर शाह साहब के साथ साथ वहाँ खड़े बाकी गेस्ट भी हंसने लगे थे। तभी स्टेज से अनाउंसमेंट होने लगी। So ladies and gentlemen, with a big round of applause, please welcome Hindi film industry's most hot and sizzling actress, Miss Divya Singh. पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा था। दिव्या सिंह एक बेहद खूबसूरत व्हाइट स्टोन्स वाली ड्रेस में नज़र आ रही थी। भीड़ से गुजरती हुई वो बड़ी मुश्किल से स्टेज तक पहुँची। वहाँ मौजूद ज़्यादातर लोगों की नज़रें उस पर से हट ही नहीं रही थीं। वो किसी डॉल की तरह मुस्कुराती हुई माइक लेकर अपनी एंट्री स्पीच दे रही थी। तभी सुजॉय ने मोहित के पास जाकर कहा, जैसे ही इनकी ये स्पीच खत्म हो, वैसे ही वीडियो कैसेट लगा देना। फिर उसके बाद ही सब डिनर के लिए जाएँगे। काफ़ी देर हो गई है, इसलिए टाइम का खास ख्याल रखना, सब कुछ रेडी रखो। डोंट वरी सर, मैंने सब कुछ पहले ही सेट कर रखा है, सब हो जाएगा। कहते हुए उसने सुजॉय को थम्स अप का साइन दिखाया। गुड। उसने मोहित को जवाब दिया और वापस आकर शाह साहब के साथ ही बैठ गया। दिव्या कुछ देर तक अपने और सुजॉय मोशंस के रिलेशन पर बोलने के बाद सबको थैंक यू बोलकर स्टेज से उतरने लगी थी। तभी वहाँ मौजूद सभी रिपोर्टर्स ने उससे और शाह साहब से कुछ सवाल जवाब करने की परमिशन मांगी। दिव्या ने मुस्कुराते हुए हामी भर दी और सबकी जिद की वजह से शाह साहब भी स्टेज पर आ गए। फिर एक एक करके सभी मीडिया वाले उन दोनों से उनके करियर और एक्सपीरियंस के बारे में पूछने लगे। लेकिन एक सवाल ऐसा था जिसे सुनकर सब चौंक से गए। मिस दिव्या, क्या आपको कभी ऐसा लगा है कि सुजॉय मोशंस और शाह प्रोडक्शंस में काम करते हुए आपकी पोटेंशियल्स कुछ बंद सी गई हैं?
और यही सवाल मेरा शाह साहब से भी है कि क्या आपको कभी ऐसा महसूस हुआ है कि इन पाँच सालों में आपकी फर्म ने दिव्या मैम के साथ ही फ़िल्में बनाते हुए काफ़ी सारे नए टैलेंट्स मिस कर दिए हैं? ये सवाल और किसी ने नहीं, बल्कि मिस्टर रत्नम ने पूछा था। कुछ पलों के लिए शाह साहब और दिव्या दोनों ही खामोश हो गए। तब शाह साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, आपका सवाल जायज़ है रत्नम साहब, और इस बारे में मैं यही कहूँगा कि अभी ना तो हमारा वक्त गुजर गया है और ना ही दिव्या बेबी का। दोनों ही पार्टी को अभी इंडस्ट्री में अपना बहुत कंट्रीब्यूशन देना है। तो फिर सोचना क्या, जब वैसा लगेगा हम दोनों ही दूसरे ऑप्शन देखने से गुरेज थोड़ी ही ना करेंगे। शाह साहब का जवाब सुनकर सभी गेस्ट एक बार फिर से तालियाँ बजाने लगे थे। लेकिन न जाने क्यों दिव्या खुश नहीं हो पाई। उसे लगा था शाह साहब इस सवाल के जवाब में उसकी तारीफ़ करेंगे और कुछ ऐसा कहेंगे जिससे ये ज़ाहिर हो कि वो दिव्या के अलावा और कोई ऑप्शन देखना ही नहीं चाहते। लेकिन शाह साहब ने ऐसा कहकर उसे मायूस कर दिया था। दिव्या कुछ बुझी हुई सी स्टेज पर से उतर आई। तभी शाह साहब भी नीचे आकर उससे बोले, अरे दिव्या बेबी, अभी रुको तो सही, तुम्हारे लिए खूबसूरत सरप्राइज़ तो अभी बाकी ही है। दिव्या ने चौंक कर उन्हें देखा और उखड़े हुए लहजे में बोली, कैसा सरप्राइज़ शाह साहब? वैसे अभी आपने जो कुछ भी कहा, उससे बड़ा सरप्राइज़ क्या ही होगा मेरे लिए। शाह साहब उसके लहजे में छुपा तन समझकर हँसते हुए बोले, वो छोड़ो, तुम ये सरप्राइज़ तो देखो। कहकर उन्होंने मोहित को इशारा किया। उनका इशारा मिलते ही मोहित ने वीडियो कैसेट स्टार्ट कर दिया। स्टेज पर लगे बड़े से सफ़ेद पर्दे पर वीडियो चलने लगी। लेकिन वो वीडियो देखते हुए सब के सब चौंक गए। सारे गेस्ट में चर्चा होने लगी। ये कौन है? इतनी सेंसेशनल, इतनी गॉर्जियस। शाह साहब की नई हीरोइन है क्या? सबकी कानाफूसी सुनते हुए जैसे ही सुजॉय की नज़र स्क्रीन पर गई, वो एकदम से भागते हुए मोहित के पास गया। मोहित, ये क्या बदतमीजी है? ये कसर दिया था मैंने तुम्हें। मोहित खुद हैरान था कि ये कैसे हुआ। स्क्रीन पर खूबसूरत और सेंशुअस lali के होटल एड वाला रॉ वीडियो चल रही थी और हॉल में मौजूद गेस्ट में जैसे खलबली सी मची हुई थी कि आखिर ये स्वर्ग की अप्सरा सी लड़की कौन है। जबकि दिव्या ने जब उस वीडियो को देखा तो गुस्से से भर गई। उसने शाह साहब को खा जाने वाली नज़रों से देखते हुए कहा तो ये था आपका सरप्राइज़।